कुछ चिंटू टाइप के, कुछ ठेकेदार टाइप के, चंदाखोर टाइप के भूमिहार नेता पैदा हुए हैं। एक विधानसभा चुनाव हारे हुए व्यक्ति को टिकट दिया गया 2019 में, लेकिन एक लोकसभा चुनाव हारे हुए व्यक्ति को टिकट नहीं दिया गया। तो उस घटना के बाद कुछ मीडिया वालों ने तो यहां तक चला दिया था कि इनके ऊपर पोटा लगना चाहिए, यानी कि जो टेररिस्ट वाला एक्ट होता था। एक व्यक्ति जो तीन बार लोकसभा का सांसद रह चुका हो, कई कमेटियों के मेंबर रह चुके हैं, उसके बावजूद इनकी संपत्ति मात्र ढाई करोड़ रुपए की है। लेकिन बिहारी अस्मिता की ये बार बार बात कर रहे हैं। आपको मैं दो इंसिडेंट देता हूं, अनंत सिंह, सूरजभान सिंह, इनको क्योंकि इनको चंदा मिलता है वहां से। हालांकि इनको जेडीयू की तरफ से भी ऑफर था, लेकिन इन्होंने पार्टी छोड़ने का साफ मना कर दिया। असल में इनको भूमिहारी अस्मिता की कोई याद नहीं आई है, इनको अपनी दुकान बंद होते हुए नजर आ रही है, क्योंकि जहानाबाद लोकसभा क्षेत्र में ये लोग दुकानदारी करते हैं भूमिहारी अस्मिता के। पैदा भी हुए बीजेपी में और अंत भी बीजेपी में हुआ है उनका। 2020 में इनके जो पीए थे वो उन्होंने सुसाइड कर लिया। एक कहावत है और ये कहावत किसी भी समाज, किसी भी जाति, किसी भी समूह के ऊपर अप्लाई किया जा सकता है, लेकिन आज हम ये कहावत आपको भूमिहार के संदर्भ में बता रहे हैं। वो इसलिए बता रहे हैं क्योंकि लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान कुछ चिंटू टाइप के, कुछ ठेकेदार टाइप के, चंदाखोर टाइप के भूमिहार नेता पैदा हुए हैं जो भूमिहारी अस्मिता की लड़ाई लड़ने की बात कर रहे हैं, भूमिहारी के सिकुड़ते राजनीतिक पहचान के खिलाफ विद्रोह करने की बात कर रहे हैं और वो लोग इसकी ठेकेदारी लेने की बात कर रहे हैं। और खास करके ये जहानाबाद क्षेत्र में ही हो रहा है पूरी तरह से। हम इन लोगों से एक सवाल पूछना चाहते हैं कि जहानाबाद क्षेत्र में 2014 में अरुण बाबू लास्ट भूमिहार जीते थे वहां से, उसके पहले 1999 में जीते थे वो, दो बार मात्र वो जीते हैं, वो भी 15 साल के डिफरेंस के बाद। उनके ऊपर इतना हल्ला हो रहा है, लेकिन एक ऐसे नेता हैं भूमिहार समाज के अंदर जिनके बारे में इन चिंटुओं को कुछ भी नहीं पता होगा, शायद पता नहीं नाम भी सुना होगा या नहीं होगा, और अगर सुना भी होगा, जानते भी होंगे, तो इतना तो मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि जब उस व्यक्ति के, उस भूमिहार लीडर का लगातार तीन बार लोकसभा चुनाव जीतने के बाद जब वो 2019 के लोकसभा चुनाव में उनका टिकट काटा गया था इसी बीजेपी, इसी एनडीए के द्वारा, तब ये चिंटू टाइप के लोग, ये जो चंदाखोर टाइप के लोग हैं, इन लोगों से मुंह से बकार तक नहीं निकला था, इन लोगों ने एक चूस शब्द तक नहीं बोला था। और आज इनको भूमिहारी अस्मिता का याद आ गई है। असल में इनको भूमिहारी अस्मिता की कोई याद नहीं आई है, इनको अपनी दुकान बंद होते हुए नजर आ रही है, क्योंकि जहानाबाद लोकसभा क्षेत्र में ये लोग दुकानदारी करते हैं भूमिहारी अस्मिता के, और बाकी क्षेत्रों में इनको कहीं कुछ नजर नहीं आता है। उस क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में ये तीन बार लगातार सांसद बने हैं, जिनका नाम निखिल कुमार चौधरी है, वो कटिहार से लोकसभा क्षेत्र से तीन बार लगातार सांसद बने हैं और पूरे हिंदुस्तान के इतिहास में, पूरे बिहार के इतिहास में आज़ादी से लेकर आज तक इनके अलावा एकमात्र और लीडर है भूमिहार लीडर जो तीन बार लगातार लोकसभा चुनाव जीते हैं, वो हैं तारकेश्वरी प्रसाद सिन्हा। उनके अलावा कोई भी नहीं है अभी तक जो लगातार तीन बार जीता भी हो, तीन बार हारा भी हो, उपविजेता रहा हो और सात बार टोटल चुनाव जीता हो। तीन बार जीतने वाले आपको बहुत मिल जाएंगे, लेकिन सात बार लोकसभा चुनाव लड़ने वाले और विजेता उपविजेता बनने वाले आपको सिर्फ दो ही लोग मिलेंगे, तारकेश्वरी सिन्हा और निखिल कुमार चौधरी। लेकिन इनका नाम इनको याद नहीं आता, इनका नाम इनको पता तक नहीं होता। इनके, इनका जब टिकट कटता है तो ये लोग के मुंह पे कुछ कुछ बकार तक नहीं निकलता है। ये वीडियो हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि एक वीडियो हमने बनाया था, जिस वीडियो में हमने कहा था कि उन्नीस सौ नब्बे के दशक के दौरान भूमिहार के लगभग औसतन चार सांसद चुन करके जाया करते थे संसद में। तो उस पर किसी ने टिप्पणी किया था, उन्होंने कहा था कि नहीं चार नहीं तीन ही हुआ करते थे। तब हमने इनका नाम बताया था कि निखिल कुमार चौधरी भी तो थे चौथे सांसद जो कटिहार से जीतते थे। तो लोगों को पता तक नहीं है। वो इसलिए नहीं लोगों को पता है, इन चिंटुओं को भी नहीं पता इसलिए है क्योंकि निखिल कुमार चौधरी ने आज तक कभी जाति के नाम पे वोट नहीं लोगों से मांगा है, कभी उन्होंने भूमिहार को भड़काया नहीं है, लड़ाई झगड़ा नहीं करवाया जैसा कि बिहार में खूब हुआ है, तो उसका हिस्सा नहीं है ये। इनको हर जाति से, हर धर्म से इनको वोट मिला करता था। ये एक ऐसे लोकसभा क्षेत्र में चुनाव लड़ते थे और जीतते थे जहां भूमिहारों का वोट का टोटल संख्या मात्र चालीस से पचास हजार है। डेढ़ लाख से ऊपर, लगभग पौने दो लाख वोटर वहां पे राजपूत हैं। सबसे ज्यादा वहां पे वोटर मुसलमान का है, बनिया का वहां वोटर है। और ये एकमात्र कटिहार लोकसभा क्षेत्र से बीजेपी के सांसद रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद इनका कहीं कोई नामो निशान नहीं होता है। ये एक ऐसे नेता है जो सभी जातियों से वोट लेते थे। ये एक ऐसे नेता है जो कभी भी अपने पूरे राजनीतिक जीवन में पैदा भी हुए बीजेपी में और अंत भी बीजेपी में हुआ है उनका। वो उनका जब टिकट काटा गया दो हज़ार उन्नीस में और दो हज़ार चौबीस में फिर से काटा गया है, नहीं उनको मिला है टिकट, तो उन्होंने कभी भी पार्टी के खिलाफ विद्रोह नहीं किया, जबकि दूसरी पार्टी से उनको ऑफर भी आया। लेकिन ऐसे नेता के बारे में इन लोगों को कोई लेना देना नहीं है क्योंकि इनका दुकान नहीं चलता है। वहां पे चालीस हजार है, वहां पे इनका इनको ठेका मिलेगा नहीं, वहां पे इनको चंदा मिलेगा नहीं भूमिहार के नाम पे कटिहार में। इसलिए इनको मतलब है अपना जेब गर्म करने से, अपना इनको मतलब है सिर्फ और सिर्फ अपना राजनीति चमकाने से, अपना इनको जो चंदाखोरी करते हैं वो चंदाखोरी करने से मतलब है। अब मैं आज आपको इस निखिल कुमार चौधरी के बारे में पूरा कहानी बताऊंगा। और इन चंदाखोरों पे मुझे बस एक लाइन याद आता है लालू यादव जी का। उन्होंने संसद में कहा था कि दुनिया में आए हैं तो कुछ काम करिए और चंदा के पैसा से जलपान कीजिए। ये लोग यही चंदा के पैसा से जलपान कर रहे हैं। लेकिन आज हम भूमिहारी अस्मिता के नाम पे सिर्फ आपको इतना बता रहे हैं कि ये भी एक लीडर हुआ करते थे। ये इनके नैरेटिव में फिट नहीं होता है। इन चंदाखोरों को, इन चिंटुओं के नैरेटिव में इसलिए नहीं फिट होते हैं क्योंकि कभी लड़ने की बात करते नहीं थे, क्योंकि सभी जाति का इनको वोट मिलता था। कभी ये भूमिहार भूमिहार चिल्लाते नहीं थे, इन लोगों की तरह अग्रेसिव करते नहीं थे, इसलिए ये लोग कभी नाम नहीं लेना चाहते और उनको अपना आदर्श भी नहीं बनाना चाहते हैं। जबकि पूरा आपको मैं इतिहास बता देता हूँ कि पूरे बिहार के इतिहास में, पूरे हिंदुस्तान के इतिहास में मुश्किल से चार ऐसे लोग हैं, चार ऐसे भूमिहार लीडर हैं, वो तीन बार लोकसभा चुनाव जीते हैं। लगातार तीन बार जीतने वाले तो मैंने बता दिया सिर्फ दो ही है, एक निखिल कुमार चौधरी और एक हुए तारकेश्वरी सिन्हा। लेकिन तीन बार टोटल चुनाव जीतने वाले, सांसद बनने वाले में से एक सीपी ठाकुर है जो उन्नीस सौ चौरासी में बनते हैं, फिर निन्यानवे में, फिर अंठानवे निन्यानवे में बनते हैं। उसके बाद फिर कृष्णा शाही एक हैं जो तीन बार जीती है और चार बार हारी थी। ललन सिंह है, तीन बार जीते हैं, एक बार हारे हैं वो। उसके अलावा फिर आपके कोई आपका नहीं मिलेगा। कृष्णा शाही हो गई, तारकेश्वरी सिन्हा हो गई, ललन सिंह हो गए और सीपी ठाकुर हो गए, और ये पांचवें हो गए। इसके अलावा आपको कहीं कोई निशान नहीं मिलेगा। और पांच टॉप भूमिहार लीडर में इनका नाम होने के बावजूद कोई इनको पहचानता नहीं है, कोई भूमिहार की पहचान के साथ इनको जोड़ता तक नहीं है। जोड़ता किनको है? अनंत सिंह, सूरजभान सिंह जो आज तक सांसद नहीं बने, सूरजभान सिंह एक बार बने हैं। तो इनको, इनको क्योंकि इनको चंदा मिलता है वहां से, इन लोगों से, निखिल कुमार चौधरी जैसे लोगों से चंदा नहीं मिलता है, इसलिए ये लोग उनका नाम नहीं लेते हैं। अब निखिल कुमार चौधरी का आपको मैं इतिहास बता देता हूं कि इनका जीवन ही, राजनीतिक जीवन ही शुरू हुआ बीजेपी से। और ये कटिहार लोकसभा क्षेत्र का आप इतिहास उठा कर देख लीजिए, निखिल कुमार चौधरी से पहले वहां पे कटिहार लोकसभा क्षेत्र में कोई बीजेपी का लीडर चुनाव तक लोकसभा नहीं लड़ता था, जीतना तो दूर की बात है। उन्नीस सौ इक्यानवे में ये पहली बार लड़ते हैं बीजेपी के टिकट से और बीजेपी को मिलता है और यहां से चुनाव लड़ते हैं। और ये, ये भी जान लीजिए कि निखिल कुमार चौधरी के बाद दो हज़ार उन्नीस में जब इनको टिकट नहीं मिला तो निखिल कुमार चौधरी के बाद आज बीजेपी के पास कटिहार लोकसभा क्षेत्र में एक भी लीडर नहीं है जो लोकसभा चुनाव लड़ सकता है। और यही कारण है कि वो सिर्फ जेडीयू को चला जाता है, लेकिन इनको नहीं दिया गया। इनका इतिहास है कि इक्यानवे में पहली बार लड़े, तीसरे नंबर पे रहे, लेकिन तीसरे नंबर और दूसरे नंबर के बीच में जो अंतर था वो मात्र एक परसेंट का था। इनको अट्ठाईस दशमलव उनतीस परसेंट इनको वोट आया और इनके सामने जो दूसरे नंबर पर रहते कांग्रेस के, वो तीस प्रतिशत उनको आया था। और ये इसलिए हुआ क्योंकि जनता दल और बीजेपी अलग-अलग चुनाव लड़ी थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ नवासी का चुनाव जनता दल ने जीता था क्योंकि जनता दल और ये, ये बीजेपी साथ में लड़ी थी, लेकिन इसमें चूंकि तीन जगह वोट बट गए इसलिए ये लोग ये चुनाव हार गए थे। लेकिन उन्नीस सौ छियानवे का चुनाव ये फिर से हारते हैं, लेकिन ये दूसरे नंबर पर रहते हैं, उपविजेता बनते हैं और इनको जो हार मिलती है वो अट्ठासी हजार दो सौ छियासी वोटों से मिलती है। उन्नीस सौ अंठानवे में फिर हारते हैं ये, लेकिन हारने का जो वोटों का अंतर है वो लगातार कम हो रहा है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इनका हो जाता है बीस हजार चार सौ सैंतीस वोट से हारते हैं, यानी कि कहाँ अट्ठासी हजार था कहाँ बीस हजार हो गया। उन्नीस सौ निन्यानवे में ये जीत जाते हैं और जीतते हैं तो एक दो वोट से नहीं जीतते हैं, ये जीतते हैं एक लाख छत्तीस हजार आठ सौ बावन वोट से, और उस दौर में एक लाख छत्तीस हजार बावन वोटों से जीतना बहुत बड़ी बात होती थी। उसके बाद फिर दो हज़ार चार में भी जीतते हैं। याद कीजिए दो हज़ार चार में इंडिया शाइनिंग का लहर होने के बावजूद एनडीए बीजेपी वो चुनाव हार गई थी, कांग्रेस की सरकार बनी थी और उस कांग्रेस की सरकार बनने में भी दो हज़ार चार के चुनाव में ये जीतते हैं वहां से कटिहार लोकसभा क्षेत्र से दूसरी बार, और वो वहां से जीतते हैं फिर उसके बाद 2009 में भी जीतते हैं, जिस 2009 के चुनाव में बीजेपी बिल्कुल सुपड़ा साफ हो जाता है, इसका यूपीए का कांग्रेस का सीटों का संख्या बढ़ जाता है, उस चुनाव में भी ये जीतते हैं और 14,000 वोट से जीतते हैं 2009 में। 2014 में ये हार जाते हैं, हारते हैं एक लाख चौदह हजार सात सौ चालीस वोटें से। और उसके पीछे कारण सबसे बड़ा ये होता है कि 2014 में मुख्यमंत्री के, प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हो जाते हैं बीजेपी की तरफ से, एनडीए की तरफ से नरेंद्र मोदी, और नरेंद्र मोदी का मुस्लिम विरोधी चेहरा था और कटिहार लोकसभा क्षेत्र में सबसे ज्यादा मुस्लिम वोटर थे। तो मुस्लिम वोटर सबसे ज्यादा जिस लोकसभा क्षेत्र में हो और एक ऐसे प्रधानमंत्री का चेहरा बन गया बीजेपी की तरफ से जिसका एंटी मुस्लिम इमेज था, तो मुसलमान जो इनको वोट दिया करते थे हमेशा शुरू से ही, वो इस बार इनको वोट नहीं दिए और उस कारण से क्या हुआ कि इनका वोट खिसक गया और ये चुनाव हार गया। दूसरा कारण ये भी था कि जेडीयू ने अलग कैंडिडेट उतार दिया था, तो उस कारण से ये चुनाव हारे हैं। क्योंकि ये जो राजनीति करते हैं ये किसी को लड़ाने वाली करते नहीं, ना जाति के नाम पे ना धर्म के नाम पे। इनको सभी समाज का सभी जाति का वोट मिलता है, तभी तो चालीस हजार वोट होने के बावजूद भूमिहार वहां पे कटिहार में ये बार बार चुनाव जीते हैं। तो उस कारण से वो मोदी लहर, एंटी मुस्लिम और जो मुस्लिम विरोध की जो लहर थी, उसके कारण ये चुनाव हार जाते हैं। अब आप सोचिए कि 2019 में ठीक है, 14 में ये हार गए चुनाव, 2019 में इनका टिकट काट दिया जाता है और बीजेपी अपने पास नहीं रखती है। 2014 का चुनाव जेडीयू के साथ नहीं लड़ी थी, 2019 में जेडीयू के साथ लड़ती है, तो ये सीट कटिहार सीट बीजेपी है एनडीए में जेडीयू को दे देती है, ये सोच करके कि चूंकि कटिहार में मुसलमान का वोट ज्यादा है और जेडीयू मुसलमानों का वोट आसानी से ले सकती है, बीजेपी बड़ा मुश्किल है लेने, इस आधार पर इनको दे दिया जाता है 2019 में जेडीयू को ये टिकट, इनको नहीं दिया जाता है वो। हालांकि इनकी जो राजनीति है वो फिट ज़्यादा बैठती थी जेडीयू के राजनीति में, नीतीश कुमार की राजनीति में या अटल बिहारी वाजपेयी की राजनीति में, मोदी वाली में फिट नहीं बैठती थी। लेकिन 2019 में जब इनको टिकट काटा गया इनका, तो उस व्यक्ति को टिकट दिया गया जेडीयू की तरफ से। हालांकि इनको जेडीयू की तरफ से भी ऑफर था, लेकिन इन्होंने पार्टी छोड़ने का साफ मना कर दिया कि हम पार्टी नहीं छोड़ेंगे, बीजेपी को नहीं छोड़ेंगे। उनका जीवन भी वहीं से शुरू हुआ था बीजेपी से और अंत भी वहीं पे हुआ है। लेकिन इनके जगह 2019 में जिनको टिकट दिया गया था, ये 14 में हारे थे, लेकिन जिनको दिया गया टिकट दुलाल चंद गोस्वामी को, वो 2015 में विधानसभा चुनाव हार चुके हैं। एक विधानसभा चुनाव हारे हुए व्यक्ति को टिकट दिया गया 2019 में, लेकिन एक लोकसभा चुनाव हारे हुए व्यक्ति को टिकट नहीं दिया गया। ये अपने आप में बड़ा आश्चर्य का बात है। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये दुलाल चंद गोस्वामी वही है जो दुलाल चंद गोस्वामी के ऊपर हम एक अलग से भी वीडियो बना रहे हैं। वो यही दुलाल चंद गोस्वामी है जिनकी राजनीति इसी निखिल कुमार चौधरी के छत्रछाया में शुरू हुआ है 1990 के दशक में, जब ये पहली बार इलेक्शन लड़ना शुरू करते हैं लोकसभा चुनाव का। तो और वहां से इन्होंने ही, इसी निखिल कुमार चौधरी ने कटिहार में इनको टिकट दिलाया था दुलाल चंद गोस्वामी को पहली बार बीजेपी की तरफ से विधानसभा का टिकट का चुनाव उन्नीस सौ पंचानवे में, और वहां पे वो जीते छियानवे में, जब वहां पे वो पहली बार जीते थे। और ये लोकसभा लड़ रहे थे, वो विधानसभा लड़ रहे थे, लेकिन इनके साथ ही राजनीति कर रहे थे, इनके मतलब कह सकते हैं इनके छत्र छाया में कर रहे थे। और उस व्यक्ति को टिकट दिया गया 2019 में, इस व्यक्ति का टिकट काट करके जो तीन बार लगातार जीत चुका है चुनाव। ये उनका एक इंपॉर्टेंट आपको एस्पेक्ट है उनके लाइफ का। अब आपको लग रहा होगा कि ये चुनाव हो सकता है कि वहां पे इसलिए बार बार जीत रहे हो क्योंकि इनके पास पैसा था। अब देखिए वोट तो है नहीं, इनके जाति के नाम पे तो इनका वोट नहीं था, चालीस हजार वोट था, तो वोट वाला तो मामला हो नहीं सकता है। पैसा एक दूसरा फैक्टर हो सकता है, क्योंकि जाति और पैसा यही इन्हीं दो आधारों पे तो, और नहीं तो फिर तीसरा पार्टी के नाम पे वोट होता है, तो पार्टी इनके साथ मजबूत थी ही, पैसा इनके पास नहीं था। अभी 2014 में जब आखिरी लोकसभा चुनाव ये लड़े थे, तो उस लोकसभा चुनाव में जो इन्होंने चुनाव आयोग को हलफनामा दिया था, अपने संपत्ति का ब्यौरा दिया था, उस संपत्ति के ब्यौरे के अनुसार 2014 में इनकी टोटल संपत्ति मात्र दो करोड़ बावन लाख पच्चीस हजार नौ सौ छिहत्तर रुपए थी। एक व्यक्ति जो तीन बार लोकसभा का सांसद रह चुका हो, कई कमेटियों के मेंबर रह चुके हैं, उसके बावजूद इनकी संपत्ति मात्र ढाई करोड़ रुपए की है। आज की डेट में कोई एक बार विधायक बन जाता है तो उसकी संपत्ति चार पांच करोड़ रुपए की हो जाती है, लेकिन ये तीन बार सांसद रहने के बावजूद इनकी संपत्ति आज भी ढाई करोड़ ही है। मात्र एक गाड़ी है इनके पास है। तो पैसे के से भी ये चुनाव नहीं जीत रहे थे, ये साफ साफ इनकी संपत्ति के ब्यौरे से आपको लग रहा है, साफ दिख रहा है। पार्टी के प्रति कितना निष्ठावान थे, इससे इसका अंदाजा आप इसी से लगाइए कि जब जनता दल वहां पे चुनाव लड़ती थी, जनता दल से युवराज सिंह एक राजपूत लीडर हुआ करते थे, जो कटिहार में दो, दो बार वो लगातार दो बार वहां पे चुनाव जीते हैं वो, और जनता दल की तरफ से जीते हैं। जब उनकी राजनीति धीरे धीरे डाउन हुई, बीजेपी अलग से चुनाव लड़ने लगी, तभी ये चुनाव लड़ते हैं। उसके पहले कभी कोई चुनाव इन्होंने नहीं लड़ा है। कि ऐसा नहीं है कि एक जगह या विद्रोह करके कि निर्दलीय लड़ा हो, फिर उसके बाद पार्टी ने उसको रिकॉग्नाइज किया हो, फिर पार्टी ने उनको टिकट दिया हो, जो कि ज़्यादातर नेताओं के साथ होता है। इनके साथ ऐसा नहीं हुआ। ये शुरू से कर्मठ कार्यकर्ता रहे। इनके ऊपर हिंदुत्व का भी कहते हैं कि सॉफ्ट हिंदुत्व का ये पॉलिटिक्स करते थे वहाँ पे। तो वहाँ से ये चुनाव लड़ते हैं और वहाँ से धीरे धीरे आते हैं और फिर उन्नीस में तक ये बीजेपी से लगातार चुनाव लड़ते हैं। अब इनके बारे में एक इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्ट ये है कि कटिहार लोकसभा क्षेत्र के इतिहास में बीजेपी मात्र तीन बार लोकसभा चुनाव जीती है वहां से, मात्र तीन बार उसके कैंडिडेट उपविजेता रहे हैं और मात्र एक बार उसके कैंडिडेट तीसरे नंबर पे रहे हैं। यानी कि सात इंसिडेंट टोटल हुए जब बीजेपी को वहां पे अपना ताकत दिखाने का मौका मिला है कटिहार लोकसभा क्षेत्र में। और ये सातों को सातों बार मौका जो दिया है ये निखिल कुमार चौधरी ने दिया है।
पूरे कटिहार लोकसभा क्षेत्र में आपको एक भी लीडर नहीं मिलेगा बीजेपी के अंदर जो लोकसभा चुनाव लड़ने के हिम्मत रखता हो, मादा रखता हो। ये एकमात्र व्यक्ति थे और इनके साथ ही वहां पे बीजेपी खत्म हो गई। क्योंकि आज के डेट में जब 2023 में 22 में जब सरकार गिर गई थी बिहार में, एनडीए का खत्म हो गई थी, एनडीए और नीतीश कुमार अलग अलग हुए थे, बीजेपी नीतीश कुमार अलग जब हुए थे, तब कवायद शुरू, क्योंकि बीजेपी को अब ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ना था, तब अक्टूबर 2023 में अमित शाह जी आए थे बिहार में ये प्लान बनाने के लिए कि किन किन सीटों के ऊपर, क्योंकि 17 सीट पे पहले वो लड़े थे, तो अब उनको लगभग 30 सीटों पे चुनाव लड़ना था, तो वो 30 में से जो 12-13 सीट बढ़ेगा या 10 सीट जो बढ़ेगा, उन 10 सीटों का कौन-कौन सा सीट आइडेंटिफाई करने के लिए आए थे। तो अमित शाह जी ने अक्टूबर 2023 में जब बिहार आए थे तो उन्होंने 10 सीट को आइडेंटिफाई किया था जहां पे कि बीजेपी को चुनाव लड़ना है 2024 में नीतीश कुमार के खिलाफ, या नीतीश कुमार जब एनडीए में नहीं थे तो। और उसमें से कटिहार भी एक लोकसभा क्षेत्र था और पूरी उम्मीद बन रही थी कि कटिहार से फिर से निखिल कुमार चौधरी को मैदान में उतारा जाएगा, क्योंकि इनके अलावा कोई लीडर ही नहीं वहां पे था। और वो बात भी पूरा न्यूज में आ गया था कि ये फिर से चुनाव लड़ेंगे 2024 में। लेकिन फिर अभी इसी साल जनवरी में फिर से नीतीश कुमार चले आए एनडीए में, फिर से इनका टिकट काट दिया गया कटिहार से। लेकिन उसके बावजूद इन्होंने कभी भी आज तक अपने पूरे जीवन में कभी विद्रोह नहीं किया। जिस व्यक्ति को, जिस दुलाल चंद्र गोस्वामी को इन्होंने अपने छत्रछाया में राजनीति सिखाया, वो इनके साथ सामने सांसद बने हुए उसी क्षेत्र से और उनके नॉमिनेशन में जा रहे हैं, उनका प्रचार कर रहे हैं ये, लेकिन कभी इन्होंने विरोध नहीं किया। और इनकी छवि देखिए आप कि ये कभी भी किसी भी कास्ट के नाम पे कभी भी कहीं कोई लड़ाई झगड़ा हुआ है तो कहीं पे वो नहीं दिखे हैं। लेकिन बिहारी अस्मिता की ये बार बार बात कर रहे हैं। आपको मैं दो इंसिडेंट देता हूं। एक इंसिडेंट है 2003 का, 8 नवंबर 2003 को, जब आसाम के अंदर तीन शहरों में गुवाहाटी, डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया, इन तीनों जगहों पे बिहार, यूपी और इस क्षेत्र के बहुत सारे स्टूडेंट गए थे वहां पे एग्जाम देने के लिए। और वहां पे स्टूडेंटों को जो एग्जाम देने गए थे उनके साथ मारपीट किया गया था लोकल द्वारा, लोकल लोगों के द्वारा इस, इसके खिलाफ कि ये लोग बाहर से आकर के सारी नौकरियां ले लेते हैं आसाम में। तो उस पे जब छात्र वापस आए थे तो कटिहार रेलवे स्टेशन पे छात्र लोग धरना दे रहे थे, प्रदर्शन कर रहे थे, तो उसमें ये गए थे वहां पे लोगों को प्रदर्शन को शांत करने के लिए। और वहां पे छात्रों को उन्होंने यहां तक प्रॉमिस किया कि अगर नेक्स्ट टाइम आप लोग कहीं एग्जाम देने जाएंगे जहां पे खतरा होने की संभावना है, आपके ऊपर अटैक होने की संभावना है, तो मैं खुद, यानी कि सांसद रहते हुए 2003 में ये सांसद थे, उन्होंने कहा कि हम खुद आपके साथ एग्जाम देने के लिए जाएंगे। और उस समय पे संसद में इसमें बहस हुई और उस बहस के दौरान संसद में और मीडिया में दोनों जगह पे इनके ऊपर आरोप लगाया कि ये लोगों को भड़का रहे हैं, बिहार के लोगों को भड़का रहे हैं ताकि आसाम के या नॉर्थ ईस्ट के लोगों के साथ मारपीट करे बिहारी लोग, जब क्योंकि जितने भी नॉर्थ ईस्ट के गाड़ियां ट्रेनें जाती हैं वो बिहार से होते हुए ही जाती है। और घटना घटी भी थी, जमालपुर में एक घटना घटी थी जिसमें नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस में कुछ लोगों को मार के साथ मारपीट किया था बिहार के लोगों ने जमालपुर रेलवे स्टेशन पे। तो उस घटना के बाद कुछ मीडिया वालों ने तो यहां तक चला दिया था कि इनके ऊपर निखिल चंद्र गोस्वामी, निखिल कुमार चौधरी के ऊपर पोटा लगना चाहिए, यानी कि जो टेररिस्ट वाला एक्ट होता था उस समय जो वाजपेयी जी लाए थे वो इनके ऊपर लगना चाहिए और इनको जेल में जाना चाहिए।
एक और इंसिडेंट मैं आपको बता देता हूं कि ये बिहारी अस्मिता के साथ कैसे जुड़े रहते हैं। 2005 में जब नीतीश कुमार जी फरवरी में सरकार नहीं बना पाए, की रोल प्ले कर रहे थे रामविलास पासवान, वो ना लालू को सपोर्ट कर रहे थे ना वो नीतीश कुमार को सपोर्ट कर रहे थे उनतीस सीट के साथ। तो ऐसे में राष्ट्रपति शासन बिहार में लगा दिया गया था और संसद में इसके ऊपर बहस हुई और उस बहस के दौरान आप जाके बहस वो देख सकते हैं, इनका इनको भाषण आप सुन सकते हैं, जा, जाके पढ़ सकते हैं। उस भाषण के दौरान इन्होंने बार बार आपके रामविलास पासवान से यही आग्रह किया कि रामविलास पासवान जी, राष्ट्रपति शासन लागू होने से बिहार की स्थिति और ज़्यादा खराब हो रही है, आपको जिसके साथ भी जाना है, आपको एनडीए के साथ रहना है आप एनडीए के साथ रहिए, आपको लालू जी के साथ जाना है आप लालू जी के साथ जाइए, लेकिन वहां पे सरकार बनाइए, चुनी हुई लोगों की सरकार, एक अस्थिर अस्थिरता दीजिए वहां पे। लेकिन रामविलास पासवान जी ने किसी का बात नहीं माना था और फिर फाइनली वहां पे दोबारा छः महीने के बाद चुनाव अक्टूबर में, तो अक्टूबर में हुआ था और उसके बाद क्या रिजल्ट हुआ ये आप जानते हैं। लेकिन ये हमेशा अस्मिता की बात करते रहे हैं बिहार के अलग अलग मुद्दों पे, चाहे वो स्टेशन देना हो, रूट बनाना हो, पुल पुलिया, आपको जितने भी इनका डिबेट आप देखिएगा, पंद्रह साल का लोकसभा का डिबेट इनका जाकर देखिएगा तो ज़्यादातर बिहार से संबंधित मुद्दों पे ही सवाल उठाए हैं संसद के अंदर। तो इस तरह का इनका व्यक्तित्व था। तो आपको ये सब के होने के बावजूद जो चिंटू टाइप के लोग हैं, जो भूमिहार की अस्मिता की बात कर रहे हैं, जो दो बार पंद्रह सालों के अंतराल पर चुनाव दो बार जीतने वाले अरुण सिंह के लिए, अरुण कुमार के लिए लाठी डंडा पैना उठा रहे हैं, वो इनके लिए कभी क्यों नहीं बोले? इनको तो 2019 में चुनाव नहीं दी, टिकट नहीं दिया गया था, आज भी क्यों नहीं बोलते? इनका नाम तो क्यों नहीं लेते हैं? हर कोई भूमिहार के नाम पे नाम लेता है, या तो गिरिराज सिंह का, या नहीं तो लेता है अरुण बाबू का, या नहीं तो आता है कहीं कभी कभी आ जाता है ललन सिंह का भी, लेकिन इनका नाम क्यों नहीं आता है? वो इसलिए नहीं आता है क्योंकि ये ठेकेदारी नहीं करते हैं, ये चंदा खो चंदा नहीं देते हैं ठेकेदार इनके नाम पे, ना जाति के नाम पे और भूमिहारों के नाम पे, और इनसे किसी भूमिहार की दुकान नहीं चलती है। और ये लोग जो चंदाखोर चिंटू चिंटू टाइप के लोग हैं, जो जहानाबाद में हल्ला मचा रहे हैं, वो यही कर रहे हैं। उनको अपनी दुकान बंद होती है, उनको ठेकेदारी नहीं मिल रहा है, उनको नली बनाने का ठेका नहीं मिल रहा है, तालाब खोदने का ठेका नहीं मिल रहा है, कुआं खोदने का ठेका नहीं मिल रहा है, नल का पानी जो होता है नलका लगाने का ठेका नहीं मिल रहा है, इससे परेशान हैं वो लोग, और कोई उनको दिक्कत नहीं है। लेकिन निखिल कुमार चौधरी जैसा साफ सुथरा व्यक्तित्व वाला, उनके लाइफ में कभी कोई कंट्रोवर्सी आई नहीं है, क्योंकि वो कभी किसी को बुरा भला बोलते ही नहीं थे। लालू यादव जी का संसद में इनका भाषण देखिएगा तो लालू यादव जी को भी कहते थे कि लालू यादव जी भी बहुत अच्छे आदमी हैं, थोड़ा सा गड़बड़ कर रहे हैं, उसको सही से सुधार लें, ये रिजेक्ट किसी को नहीं करते थे। इनके लाइफ में एक ही कंट्रोवर्सी रही है, जब 2020 में इनके जो पीए थे वो उन्होंने सुसाइड कर लिया था। उसके अलावा इनके लाइफ में कभी कोई कंट्रोवर्सी नहीं दिखेगा। जब इनको टिकट नहीं दिया गया तो उसके बाद फिर 2020 में इनको बीजेपी के राष्ट्रीय परिषद का मेंबर बना दिया गया था। यानी कि कहीं ना वो होता है ना कि एक गार्जियन वाला अब इनको रोल दे दिया गया, लेकिन कभी इन्होंने भी कोई विद्रोह नहीं किया। तो ऐसे थे निखिल कुमार चौधरी, और जिनको कोई भूमिहार समाज में याद नहीं करता है, खास करके वो लोग जो चिंटू टाइप के लोग जो हैं, जो ठेकेदारी लेते फिरते हैं, भूमिहार समाज की अस्मिता के और भूमिहार की अस्मिता की बात करते हैं और हल्ला मचा रहे हैं, हुआ हुआ कर रहे हैं, खास करके इस लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान। ऐसे खबर के पीछे की खबरों के लिए आप बने रहिए News Hunter के साथ। हम ऐसे बहुत कुछ आपको अभी देने वाले हैं। पूरे लोकसभा चुनाव 40 दिन लगभग बचे हुए हैं, बने रहिए News Hunter के साथ। नमस्कार।